हेलो फ्रेंड्स, Jacha Bacha Medihelp में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। कई लोगों को प्रेगनेंसी नहीं चाहिए होती है, लेकिन फिर भी वो प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो उन्हें abortion करने की ज़रूरत पड़ती है। तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि आप कैसे, किस तरीके से टेन वीक्स की अनवांटेड प्रेगनेंसी का abortion कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आप सबको बता दूं कि मैं एक फार्मासिस्ट हूं और हमारा काम होता है कि हम लोगों को हेल्थ के बारे में, मेडिसिन के बारे में जानकारी दें। तो इसलिए मैं चाहती हूं कि आप इस वीडियो को कंप्लीट देखें ताकि आपको टेन वीक्स की अनवांटेड प्रेगनेंसी का कैसे, किस तरीके से abortion करना चाहिए, इसकी सही और पूरी जानकारी मिल सके। सबसे पहले मैं आप सबको बता दूं कि टेन वीक्स की प्रेगनेंसी को आपको वहां से काउंट करना रहता है जो आपका लास्ट पीरियड था, जो आपका पहला पीरियड का पहला दिन था, जिस दिन ब्लीडिंग स्टार्ट हुई थी, वहाँ से टेन वीक्स आपको काउंट करना रहता है। तो अगर आपकी प्रेगनेंसी टेन वीक्स तक की है, दस सप्ताह तक की आपकी प्रेगनेंसी है, या फिर नाइन वीक की है, एट वीक की है, सेवन वीक की है, दस सप्ताह तक की आपकी प्रेगनेंसी है, तो आप उसका मेडिकल abortion कर सकते हैं। मेडिकल abortion का मतलब होता है कि आप दवाइयों के द्वारा, मेडिसिन के द्वारा उसका abortion कर सकते हैं, गर्भपात कर सकते हैं। मेडिकल abortion में Mtp kit का यूज किया जाता है। Mtp kit का यूज टेन वीक्स की प्रेगनेंसी को अबॉर्ट करने के लिए किया जाता है। अगर आप टेन वीक्स तक की प्रेगनेंसी के लिए या फिर उससे कम वीक्स की प्रेगनेंसी के लिए Mtp kit का यूज करके अनवांटेड प्रेगनेंसी को अबॉर्ट करना चाहते हो तो ये 97% इफ़ेक्टिव रहता है। ये टेन वीक्स से कम की प्रेगनेंसी को आसानी से अबॉर्ट कर देता है, उसका गर्भपात कर देता है। तो मार्केट में बहुत सारे Mtp kits आते हैं, जैसे कि unwanted kit आता है, Mefegest kit आता है, Khushi kit आता है। तो अगर आपकी प्रेगनेंसी का समय टेन वीक्स तक का है तो आपको मेडिकल abortion करना चाहिए और मेडिकल abortion में आपको Mtp kit का यूज करना चाहिए। Mtp kit को कैसे यूज किया जाता है ये अभी आगे मैं वीडियो में बताऊंगी। उससे पहले मैं आपको एक बहुत ही ज़रूरी, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताना चाहती हूँ कि यूट्यूब पर, सोशल मीडिया पर अनवांटेड प्रेगनेंसी को अबॉर्ट करने के लिए, गर्भपात करने के लिए कई सारे तरह तरह के घरेलू नुस्खे बताए जा रहे हैं, होम रेमेडीज़ बताई जा रही हैं, जैसे कि पपीता खा के गर्भपात करिए, नींबू खा के गर्भपात करिए, ये जूस पी के गर्भपात करिए, ये ड्रिंक पी के गर्भपात करिए। तो प्लीज़ आप इन सारी चीज़ों को बिल्कुल भी ना फॉलो करें, इससे आपका जो abortion है वो इनकम्प्लीट हो सकता है और हो सकता है कि आपको फ्यूचर की प्रेगनेंसी में भी कई सारी समस्याएं आ सकती हैं। तो अगर आपको अनवांटेड प्रेगनेंसी है तो उसको अवॉइड करने के लिए आपको केवल मेडिकल तरीके ही अपनाने चाहिए। अब मैं आप सबको बता रही हूँ कि Mtp kit use करने का सही और इफ़ेक्टिव तरीका क्या होता है। तो देखिए, Mtp kit use करने का सबका अलग-अलग तरीका होता है। अगर आप मार्केट से, मेडिकल स्टोर से Mtp kit लेते हो तो वो लोग भी अलग-अलग तरीके बता देते हैं, लेकिन मैं जो तरीका बता रही हूँ वो बहुत ही सही और इफ़ेक्टिव तरीका है। इसमें abortion बहुत ही आसानी तरीके से सक्सेसफुल हो जाता है और कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो इसको कैसे यूज करना रहता है, तो जैसे कि आप सबको पता होगा कि Mtp kit की एक स्ट्रिप आती है और एक स्ट्रिप में पाँच टैबलेट्स होते हैं। पहली जो टैबलेट होती है वो मिफेप्रिस्टोन 200 mg की टैबलेट होती है, जो कि बड़ी टैबलेट होती है। और जो दूसरी टैबलेट होती है वो होती है मिसोप्रोस्टोल 200 mg। तो मिसोप्रोस्टोल 200 mg की चार छोटी-छोटी टैबलेट्स होती हैं। तो इसको यूज़ कैसे करना रहता है कि सबसे पहले पहले दिन आपको पहली बड़ी गोली खानी रहती है, जो मिफेप्रिस्टोन 200 mg की टैबलेट है वो पहले दिन खानी होती है और उसके 48 आवर के बाद से, उसके 48 घंटे के बाद से आपको जो मिसोप्रोस्टोल 200 mg की टैबलेट्स होती है, जो चार टैबलेट्स होती है, उसमें से टू टैबलेट्स आपको खानी है और टू टैबलेट्स आपको वजाइना में डीपली इंजर्ट करना रहता है। तो जैसे कि अगर मैं आप सबको एक एग्जांपल देकर बताऊं कि मान लीजिए कि आपने पहली जो बड़ी वाली गोली है वो 10 अप्रैल को सुबह 10 बजे, जो मिफेप्रिस्टोन 200 mg की टैबलेट है वो 10 अप्रैल को सुबह 10 बजे आपने खाई। फिर 11 अप्रैल को आपने कोई टैबलेट नहीं खाई, 11 अप्रैल को गैप किया। फिर 12 अप्रैल को सुबह 10 बजे आपका 48 our complete हुआ। तो सुबह 10 बजे जब आपका 48 our complete हो जाएगा तो आपको क्या करना है कि जो मिसोप्रोस्टोल 200 की चार टैबलेट है उसमें से दो टैबलेट आपको ओरली खानी है और दो टैबलेट आपको वजाइना में डीपली इंजर्ट करना रहता है। जैसे ही आप खाएं दो टैबलेट, उसके जस्ट बाद ही आपको वजाइना में डीपली इंजर्ट करना है और डीपली इंजर्ट करने के बाद से आपको दो घंटे तक लेट जाना है, आपको यूरिन के लिए नहीं जाना है। अगर आप जस्ट उसके यूरिन के लिए जाओगे तो टैबलेट बाहर आ जाएगा यूरिन के साथ और फिर उसका इफ़ेक्ट नहीं होगा। तो आपको दो घंटे तक लेट जाना है और जैसे ही आपका दो से तीन घंटे होगा टैबलेट्स यूज़ करने के बाद से, आपको ब्लड के क्लॉट्स, टिश्यू के क्लॉट्स आने लगेंगे। इसके साथ हो सकता है कि आपको ब्लीडिंग ना हो, केवल आपको बड़े-बड़े टिश्यू के क्लॉट्स और ब्लड के क्लॉट्स आने लगेंगे। तो इससे आपको चिंता करने की या घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल नॉर्मल होता है। तो जैसे ही आपको टिश्यू और ब्लड आने लगेगा, उसके दो से तीन घंटे के बाद से आपको धीरे-धीरे ब्लीडिंग भी स्टार्ट हो जाएगी और ये ब्लीडिंग कंटिन्यू रहेगी। तो जब आप चार टैबलेट का यूज करते हो तो आपको ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है और ये ब्लीडिंग 10 से 15 दिन तक या ज़्यादा से ज़्यादा आपको 20 दिन तक कंटिन्यू लगातार होती रहती है। और जब आपको 15 से 20 दिन के बाद से ब्लीडिंग स्टॉप हो जाती है तो ये साइन होता है कि आपका abortion कंप्लीट हो गया है, आपने जो Mtp kit का यूज़ किया था वो सक्सेसफुल हो गया है, आपका abortion सक्सेसफुल हो गया है। तो फ्रेंड्स, लास्ट में मैं आप सबसे यही कहूँगी कि अगर आपकी प्रेगनेंसी का समय टेन वीक्स तक का है या फिर उससे कम का है तो आपको मेडिकल abortion करना चाहिए और मेडिकल abortion में आपको Mtp kit का यूज़ करना चाहिए। इससे आपकी अनवांटेड प्रेगनेंसी का abortion बहुत ही आसानी से सक्सेसफुल हो जाता है। तो फ्रेंड्स, I hope कि ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड और भी कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you.